आपके मन में जो भी अभी राम मंदिर दे- दर्शन नहीं करने के, आपके मन में इच्छा है कि नहीं राम मंदिर के दर्शन करने की? जरा हाथ ऊपर करो, इच्छा है कि नहीं है? सबकी इच्छा है ना? आपके मन में होता है कि माता पिता को लेकर राम मंदिर के दर्शन जाएंगे, आप उसको अपना सौभाग्य मानते हैं ना, आप इसको अपना गर्व मानते हैं ना। लेकिन देखिए, जब प्रभु राम के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी और राम मंदिर ट्रस्ट वाले ये कांग्रेस के नेताओं के घर गए, ये इंडी अलायंस के उनके लोगों के घर गए, उनको जाकर के निमंत्रण दिया कि प्रभु राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का शुभ अवसर है, आप आइए। इन्होंने क्या किया, राम लला के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के इस पवित्र कार्यक्रम का पवित्र निमंत्रण इन्होंने ठुकरा दिया। आप मुझे बताइए, जिन्होंने राम लला के निमंत्रण को ठुकरा दिया, उनको आप ठुकराएंगे कि नहीं ठुकराएंगे? ठुकराना चाहिए कि नहीं ठुकराना चाहिए? भाइयों बहनों, ये प्रभु श्री राम का तो अपमान है ही है, 500 साल के संघर्ष का अपमान है, 500 साल की लक्षावधि लोगों की शहादत का अपमान है। ये कांग्रेस वालों को हनुमान जी की धरती कभी माफ कर सकती है क्या? और साथियों, इतना बड़ा देश, मुझे जरा बताइए, इतना बड़ा देश, कोई डरपोक नेता इतने बड़े देश को चला सकता है क्या?
देश चलाने के लिए मजबूत नेता चाहिए कि नहीं चाहिए? ये कैसे लोग हैं, उनको तो लगता था कि राम मंदिर बनेगा, देश में आग लग जाएगी। मुझे बताइए भाई, आग लगी क्या कहीं? आग लगी क्या? आग नहीं लगी, उन लोगों को मिर्ची लगी। 370, ये लोग 370 कोई ऐसी जादुई चिराग है जैसे बड़े सोने के डिब्बे में ऐसे रोज पूजा पाठ में रखे हुए बैठे थे और देश को डरा रहे थे। 370 को हाथ लगाया तो देश टूट जाएगा, खून की नदियां बहेगी, ऐसा कहते थे कि नहीं कहते थे? 370 हटा कि नहीं हटा? हटा कि नहीं हटा? कश्मीर में शान से तिरंगा फहर रहा है कि नहीं फहर रहा है? साथियों, मुझे याद है, मैं 91-92 में कन्याकुमारी से तिरंगा झंडा लेकर के निकला था। श्रीनगर के लाल चौक में तिरंगा झंडा फहराना था। उस समय श्रीनगर के लाल चौक में तिरंगे झंडे को जलाया जाता था। तिरंगे झंडे को जूतों तले उसको घसीटा जाता था, रौंद दिया जाता था। और मुझे याद है, यहां रायचूर के लोग होंगे तो उनको मैं बताना चाहता हूं, ये करीब 30-35 साल पहले की बात है। हम जब यात्रा लेकर के चले तो हम रायचूर जब पहुंचे तो रात के 3 बज गए थे, रात को 3 बजे। और हम लोग चर्चा कर रहे थे कि भाई यार रात को 3 बज गए हैं, रायचूर में कौन होगा, अब जाकर के हम सो जाएंगे। लेकिन हम हैरान थे, रात को 3 बजे पूरा रायचूर सड़कों पर था। और मैंने आज से 35 साल पहले रायचूर के लोगों का जो प्यार देखा था ना, जो उत्साह देखा था, जो ताकत मिली थी, जब प्रधानमंत्री बना तो 370 हटा के रहा।
और आज दुनिया भर के लोग कश्मीर जा रहे हैं। हिस्ट्री में इतने टूरिस्ट नहीं गए थे, इतने आज कश्मीर जा रहे हैं। और ये कांग्रेस वाले संविधान के नाम पर रोटियां सेकने निकले, एससी एसटी के नाम पर रोटियां सेकने निकले। इन्होंने बाबा साहब आंबेडकर के संविधान को कश्मीर की धरती पर लागू नहीं होने दिया था। कश्मीर का संविधान अलग था। बाबा साहब आंबेडकर का इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है? भारत के संविधान का इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है? एससी एसटी कम्युनिटी को जम्मू कश्मीर में आरक्षण 70 साल तक नहीं मिला। 370 ने अटका के रखा था, संविधान वहां घुस नहीं सकता था। ये बाबा साहब आंबेडकर को मैंने श्रद्धांजलि दी है, मैंने संविधान का सम्मान किया है और 370 हटा करके जम्मू कश्मीर के दलितों को आरक्षण का अधिकार दिया है। भाइयों बहनों, कांग्रेस हमेशा एससी, एसटी, ओबीसी और महिला विरोधी रही है। बीजेपी ने देश में पहली बार एक आदिवासी महिला को राष्ट्रपति पद, राष्ट्रपति पद के लिए आगे बढ़ाया, लेकिन आदिवासी महिला को चुनाव हराने के लिए ये इंडिया अलायंस ने पूरी ताकत लगा दी, पूरी ताकत लगा दी। और इसके पहले 2014 में जब हम जीत के आए और हमें जब पहली बार राष्ट्रपति के चुनाव के लिए जीतने की संभावना लगी, तो हमने एक दलित मां के बेटे रामनाथ कोविंद को राष्ट्रपति पद के लिए हमने उम्मीदवार बनाया। उसको हराने के लिए पीछे लग गए लोग। यानी दलित राष्ट्रपति बने, ये कांग्रेस को मंजूर नहीं। महिला राष्ट्रपति बने, आदिवासी महिला राष्ट्रपति बने, उसका भी विरोध। कांग्रेस देश के संविधान की कभी परवाह नहीं करती। कांग्रेस सरकार ने बाबा साहब आंबेडकर के संविधान के खिलाफ जाकर ओबीसी आरक्षण में लूट चलाई है, ओबीसी आरक्षण में सेंधमारी की है। कांग्रेस ने ओबीसी आरक्षण को धर्म के नाम पर बांट दिया है। अब यही आरक्षण विरोधी एजेंडा ये पूरे देश में लागू करना चाहते हैं। साथियों, कांग्रेस का भ्रष्टाचारी पंजा अब आपकी संपत्ति हड़पना चाहता है।
ये मैं खबर आपको चौंकाने वाली खबर देना चाहता हूं, बताऊं? ध्यान से सुनोगे? ये बहुत बड़े खतरे की घंटी है। अब कांग्रेस सरकार ने उनके फिलोसोफर एंड गाइड ने अमेरिका से घोषणा की है। 2011-12 में उनके फाइनेंस मिनिस्टर ने इच्छा जाहिर की थी और कांग्रेस के मैनिफेस्टो में लिखा है कि वो देश की जो भी लोगों की संपत्ति है उसका हिसाब किताब करेंगे, एक्सरे लगाएंगे, एक्सरे, आपके लॉकर में क्या पड़ा है, हमारे पास गहने कितने हैं, सोना कितना है, हिसाब लगाएंगे और फिर एक कानून लाने वाले हैं। आप मुझे बताइए, हमारे देश में हम लोग जो है, परिवार में कोई भी माँ बाप होंगे, वो मेहनत करके कुछ न कुछ बचाते हैं कि नहीं बचाते? बचाते हैं कि नहीं बचाते? जो भी उनकी ताकत होगी कुछ न कुछ बचाते रहते कि नहीं बचाते? और उनके मन में क्या रहता है? उनके मन में रहता है कि मरने के बाद ये बच्चों के काम आएगा। ऐसा होता है कि नहीं होता है? वो अपने संतानों को देख करके जाना चाहते हैं ना। अब ये कांग्रेस की नजर उस पर है। आपने मेहनत करके जो कमाया, घर बनाया, गाड़ी ली, कुछ सोना ला करके रखा, कुछ एफडी बना करके रखी, पाई पाई बचा करके कुछ इकट्ठा किया, क्यों? कि मरने के बाद बच्चों को तकलीफ ना हो। अब कांग्रेस मरने के बाद आपको आपकी संपत्ति आपके बच्चों को नहीं देने देगी। कांग्रेस ने इनहेरिटेंस टैक्स की बात कही है, मतलब आपके पास जो है उसमें से आधे से ज्यादा 55%, 55% ये कांग्रेस की गठबंधन की सरकार दिल्ली में बैठेगी तो वो उसको हड़प कर लेगी और लेकर के अपनी वोट बैंक के लोगों को बांट देगी। आप बताइए, आपने अपने बच्चों के लिए जो इकट्ठा किया है वो सरकार को हड़पने देंगे क्या? लेने देंगे क्या? या आपकी संपत्ति आपके पास रहनी चाहिए कि नहीं रहनी चाहिए? मुझे बताइए, ये आपकी रक्षा कौन करेगा? कौन करेगा? ये आपकी लूट को कौन बचाएगा? मैं आपको गारंटी देता हूं, ये मोदी बचाएगा।
और इसलिए मोदी अपने लिए नहीं, आपके लिए आपसे आशीर्वाद मांगने आया है। ये भ्रष्टाचारी देश के संसाधनों के बाद अब देशवासियों की पर्सनल प्रॉपर्टी तक हड़पना चाहते हैं। साथियों, बेलारी और बीजेपी का तो विकास और विश्वास का रिश्ता रहा है। बेलारी ने बीजेपी का विकास भी देखा है, विश्वास भी देखा है और कांग्रेस का विश्वासघात भी देखा है। हम सबकी लोकप्रिय नेता स्वर्गीय सुषमा स्वराज ने यहां से चुनाव लड़ा था। उन्होंने बेलारी से कांग्रेस के परिवारवाद को चुनौती दी थी। हार के बावजूद सुषमा जी लगातार बेलारी के साथ अपना नाता जोड़ के रखा। बेलारी के सुख दुख के साथ वो हमेशा जुड़ी रही। बहन सुषमा जी बाद में भी बेलारी आती थी, यहां के लोगों से मिलती थी, लेकिन कांग्रेस की मुखिया मैडम जिन्हें बेलारी ने चुनाव जितवाया, उन्होंने कभी बेलारी की परवाह नहीं की। भाइयों बहनों, आपके साथ दगा किया, धोखा किया आपके साथ। अब तो हाल ये है कांग्रेस के नेताओं का, मैंने पार्लियामेंट में कहा था इस चुनाव में ये कांग्रेस के नेता चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं करेंगे, तो ये हंस रहे थे। मैंने कहा आपके बड़े बड़े नेता लोकसभा का चुनाव से भाग जाएंगे और राज्यसभा में घुस जाएंगे, और ऐसा ही हुआ। जिस सीट पर ये लोग अपना खानदानी हक समझते थे उसे भी छोड़ करके भागना पड़ा इनको। साथियों, झूठ बोलना, अफवाह फैलाना, धोखा देना, ये कांग्रेस का ट्रैक रिकॉर्ड है। कांग्रेस की फर्स्ट फैमिली कई पीढ़ियों से गरीबी हटाओ का नारा देती आई। आज भी कांग्रेस के शाहजादे वही नारा देते घूमते फिरते हैं। इसी तरह कांग्रेस के शाहजादे ने बेलारी की जीन्स इंडस्ट्री को सरकार बनने के एक महीने के भीतर पैकेज देने का वादा किया था। वादा किया था कि नहीं किया था? अभी फिर शाहजादे यहां आए, फिर से वही झूठा वादा दोहरा करके चले गए। साथियों, 7 मई को आपका एक एक वोट कांग्रेस के गलत मंसूबों को कामयाब होने से रोकेगा। अब जेडीएस भी हमारे साथ है और हमारा अलायंस किसानों और युवाओं के लिए काम करेगा। आपका वोट भारत के विकास अभियान को ताकत देगा। यहां बेलारी से मेरे बहुत पुराने साथी बी श्री रामुलु जी और कोप्पल से बसवराज क्यावातर को आप विजयी बनाइए। और आप जब कमल के निशान पर बटन दबाएंगे ना, आप जब कमल के निशान पर बटन दबाएंगे सात मई को, तो आपका वोट सीधा सीधा मोदी को जाएगा। मोदी को मजबूती मिलेगी। और मोदी का मजबूत होना मतलब आपके सपनों को साकार करना। मोदी का मजबूत होना मतलब मेरा भारत मेरा परिवार। मेरा आपसे अनुरोध है, इन्हें बड़ी जीत दिलाने के लिए गर्मी कितनी ही क्यों न हो, अधिक से अधिक मतदान करें। करेंगे, मतदान के पुराने रिकॉर्ड तोड़ेंगे। आपका एक वोट मोदी को मजबूत करेगा और मजबूत मोदी सुरक्षित भारत की गारंटी है। मजबूत मोदी विकसित भारत की गारंटी है। मजबूत मोदी विकसित कर्नाटका की गारंटी है। अच्छा, मेरा एक काम करोगे? मेरा एक पर्सनल काम करोगे? ऐसा नहीं सब बताऊंगा तो बोलूंगा। मेरा एक पर्सनल काम करोगे? पक्का करोगे? अच्छा, एक काम करो, अपना मोबाइल फोन बाहर निकाल के उसकी फ्लैश लाइट चालू करो। पहले अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट चालू करो। सबके सब मोबाइल की फ्लैश लाइट चालू करिए। सबके सबकी मोबाइल की फ्लैश लाइट चालू हो। अच्छा, मेरी बात सुनिए, मेरा एक काम करना है, मैं बताऊं। भारत माता की, मेरा काम सुनिए, मेरा एक काम, मेरा पर्सनल काम है, करोगे? मेरा पर्सनल काम करोगे? आप ज्यादा से ज्यादा परिवार में जाइए, लोगों से मिलिए और उनको बताइए, अपने मोदी जी अपने बेल्लारी क्षेत्र में आए थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है, मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे, घर घर मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे, हर परिवार को मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे। बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।